हाई वरीडियो वेलकम बैक तो नदर वीडियो इन दिस वीडियो आंग टॉक बाउट डेटा स्ट्रुक्चर एन अल्गोरिटम कोर्सेश यह कोर्सेश काफी रिक्विस्ट किये जा रहे थे तो मैंने सोचा क्यों ना इन पर बहुत अच्छी सी वीडियो बनाई जाए तो इस तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन भी प्रेश कर देना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो पहला जो कोर्स है वो है उडेसिटी का आपको उडेसिटी के बारे में पता ही होगा यह one of the best e-learning platform है all over the world अगर हम बात करें e-learning के बारे में तो यह platform बहुत अच्छा है इनके courses बहुत महंगे मिलते हैं बट गूगल की तरब से एक data structure and algorithm का course बिलकुल free में मिलता है जहां पे आप बहुत ही अच्छे से different topics सीख सकते हो data structure and algorithms के तो इस course में आप सीखो interviews बगरा हैं उनके बारे में भी सीख सकते हो साथ में आप technical interviews के लिए preparation भी कर सकते हो तो course काफी अच्छा है बिलकुल free में है चार विक का course है intermediate level का अगर आपको normal python programming आती है हम अगर prerequisite की बात करें कि इस course को लेने के लिए आपको simple English आनी चीए ताकि आप English समझ सको यह course analytics तो guys course बहुत अच्छा है इसको enroll करने के लिए simple जो मैंने link दिया उसको आपको follow करना है यहाँ पर start for free पहले आप यहाँ पर sign up करके login कर लेना login करने के बास simple आप यहाँ पर enroll कर लेना यहाँ पर कुछ भी पैसे वगरा pay करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पर हो जाएगा अब हम बात करते हैं तीन different courses जो पेलेबल है जो पहला course वो है data structure and algorithm specialization में 6 different courses है और सभी के सभी courses आप free में ले सकते हो इन courses को लेने के लिए simply आप financial add में apply करना होगा अगर आपको नहीं पता financial add में apply कैसे करते हैं तो मैंने link एक video का description में दे रखा है वहाँ पर जा देख सकते हो बहुत अच्छा course है आपको course complete करते हो तो आपको certificate भी मिलेगा 100% online course है flexible schedule है आप अपने ही साफ से पढ़ाई कर सकते हो intermediate level इसमें आपको c++ java c python javascript और बहुत सारे languages हैं जिसमें in algorithms go in data structure यह जो course है approach अगर आप अराम से पढ़ाई करो 6 घंटे पर विक तो 8 महीने तक लग सकता है बट यह आप पर depend करता है कि कोर्स कितना जल्दी complete करते हो तो course बहुत अच्छा है इसमें आपको यह जो इसमें छे कोर्स करने होंगे पहला algorithm toolbox then data structure then algorithms on graphs then algorithms on strings उसके बाद advanced algorithm and complexity then genome assembly programming challenge यह सारे courses आपको complete करने होंगे इन सभी courses के मतलब 6 आपको अलग-अलग certificate मिल लेते हो तो आप एक को specialization certificate भी मिलेगा तो आपको करना क्या है हर एक course में आपको financial एड के लिए apply करना है जैसे पहले course में करना तो पहला course open कर लेना open करने के बाद simple आप इसमें enroll करना enroll करने से पहले आप देख लेना यहां पे financial एड के थूई आपको enroll करने ना है मैंने link दे रखा है video के description box में वहां से आप देख सकते हो कैसे financial एड में apply करते हैं अब हम बढ़ते हैं Coursera के बहुत अच्छे courses जो की algorithm के courses हैं दो courses यहां पर दिये गया है algorithm part 1 and algorithm part 2 यह guys बहुत अच्छे course है इन दोनों courses में आपको certificate नहीं मिलेगा बल्क यह दोनों courses free हैं आपको इसमें कोई भी financial एड के लिए apply नहीं करना है इसमें enroll करने के लिए simple आपको क्या करना है enroll for free पे क्ल बहुत अच्छे हो सकते हैं आप basically इसमें algorithm पर focus किया जाएगा जो भी graphs वगरा होते हैं जो spanning tree आप जानते हो shortest path वगरा जो भी चीज़े होती है algorithms में वह सारी चीज़े इसमें बताई जाएंगी तो यहां पर दो courses आपको मिलते है algorithm part 1 and algorithm part 2 दोनों में आपको enroll कर लेना enroll करने के ले simple enroll for free पर click करो and full course no certificate पर आपको simple click करना है और enroll कर लेना है enroll करने के बाद आप start learning पर click कर सकते हो और उसके बाद इन courses को बहुत ही असानी से बिल्कुल free में आप पढ़ सकते हो देखो गाइस इन courses की अगर हम बात करें data structure and algorithm की बात करें तो मुझे ऐसा लगता है कि हमें certificate की कोई जरूरत नहीं होती है क्योंकि हम जब भी कोई interviews में जाते हैं या फिर किसी company के लिए apply करते हैं तो वो हमसे यह नहीं पूछते हैं कि में पढ़ा जाते हैं हमारे class work में भी होता है तो कोई problem की बात नहीं अगर आपको certificate मिलता है या नहीं जो में पॉइंट है वह आपके पास knowledge होना चाहिए data structure and algorithms का जो concept है वह clear होना चाहिए यह courses काफी अच्छे हैं क्योंकि courses बहुत ही अच्छे university द्वारा प्रिंस्टन university national research university higher school of economics यह courses बहुत अच्छे हैं और जो पहला course मैंने बताया था वो बहुत ही अराम से और आपको इन courses के करने के बाद मुझे नहीं लगता है कि आपको और कोई course करने की जरूरत पड़ेगी तो अभी और भी मैं search करूंगा और भी अच्छा कोई course मिल जाता है data structure and algorithm पे तो के साथ भी शेयर कर देना अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लो क्योंकि आप चैनल explore करके भी देख लो अगर वीडियो आपको पसंद आती है मैं जो भी काम कर रहा हूं वह पसंद आता है तो आप चैनल को subscribe भी कर लेना तो गैस चलो मिलते है नए वीडियो में लेप लेप लीप लटनीग